आप सबीने birds को उड़ते हुए तो देखाई है, मेरा मतलब V-shape में, लेकिन आप में से ना के बराबर लोगों को पता है कि चडिया का V-shape में उड़ना उनकी intelligence की निशानी है और इसके पीछे शांदार science है, जल्दी से अपनी स्क्रीन पर डबल टैप करो और ध्यान से समझो बच्पन में एक लाइन तो आपने कई बार पड़ी होगी, air always moves from a region of high pressure to low pressure, जैसे ही चडिया उड़ने के लिए flap करती है, यानि फड़ फड़ाती है, तो यहाँ punk के नीचे high pressure zone create होता है, और punk के उपर low pressure zone create होता है, अब obviously air यहाँ से यहाँ move करेगी, तो एक rotating vortex यानि भंवर बन जाता है, इस vortex का sense यह है कि bird के just पीछे की air को लगाता downwash मिलता है, और पीछे plus side में जो air है, उसको constant upwash मिलता है, आशान भासा में कहूं तो यह लगातार ऊपर उठती जाती है, इसलिए अगर कोई bird इन upwash zones में fly करेगी, तो उसको free की uplift मिलेगी और उसकी energy बचेगी, इसी रीजन से jets भी V-shape में उड़ते हैं, प्लस V-shape में उड़ने से line of sight भी शानदार रहती है, अगर आप भी ऐसे 3D वीडियोस बनाना सीखना चाते हो तो पिंड कमेंड में दिये गए link पर click करो